वो कहते हैं 22.8 उसको 228 किलो बोला जा रहा है पहले तो आपने 230 किलो बताया अब आप कह रहा हैं कि 22.8 तो 18 कचर में लाद के क्यों ले जा रहे थे और द्रड़ता से बोलेंगे और अभी तो बोल रहे हैं अगर जरूरत पड़ी तो हम सेना खड़ी करेंगे क्यों नहीं करें हमारा अदिकार है अपने देश में ठगी यह एक दंदा है यहां यहादमी ने जा करके मनुश्या ने जा करके कैलानाद भगवान को ठग लिया कि हम देखी विश्वास घात थंदा है यह सब खुब हो रहा है अपने देश प्रहा है अगर अभी भी हम चुप रहे है कोई बी चूप रहा तो फिर इसके बाद क्या होगा कोई व्यक्ति व्यक्ति को ठग लें तो हम एक बार पेक्षा कर देंगे कि बही चलो। यह तो और हम शंक्राशारे हैं, हमारा धार्मिक शेत्र में दाई तो बनता है। लेकिन 18 खचर में क्यों लेकर गया है। इसका जबाब बताईए। और पुलिस क्यों इतने दिन तक लगाई और उसके पीशे जो खर्चा किया गया उसका क्या है। अगर हमारी निगरानी में हम समीती के सदस्य हैं और हमारी समीती के निगरानी में कोई परिसर है। उस परिसर में कोई भी आएगा बिना हमारी अनुमती के काम करके और चला जाएगा। और मान लिया कि यह दाता आया और उसने लगाने के लिए कहा आप से अनुमती नहीं ली तो पहले तो अनुमती बिना लगाने कैसे दिया और दूसरे वो चांदी कैसे निकालने दिया उसको और तीसरे लगा दिया तो क्या लगा देने के बाद उसने आपको कोई हैंड ओवर लेकार्ड कि यतना सोना हम लगा रहे हैं और इसको आप आप स्विकार करेख आप या मंदिर का हो गया अब हमारा नही रहा तो अब पिर आपकी जो किताब एशन हे कि क्या आप के पास कितनी साम ह्मगरी है कि अपने स्टाक डेस्टर उसको में करते कोई उसी भी आएगा कुछ भी रखर के करे कर बबादे लेकर लगा कर के चला जाएगा और आप इसको मेंट में करूग पर उस्टंप में भी तो यह जो बाते हैं इन Achos & Parents कि ठापना होती है और उसके बार जब ये बात आई उसके बाद आई उसके बाद से जाने कीतने लोगोंने मांगी जाने कितनों इस लगोंने मांई कहे घाना कि जानश कराओ आज तक जानरमी था तो हम निराधार नहीं कह रहा है front हमको निराधार कहने वाले निराधार कह रहे हैं यह हम कहना चाहते हैं आप राजनीतिक्यों की तरह बोल रहे हैं तो हमारा यह कहना है के दारनात के बारे में हम बोल रहे हैं के दारनात भारत की संसद है कि उत्राखंड की विधान सभा है हम भारत की संसत के बारे में बोल रहे होते उतराखंड की विधान सभा के बारे में बोल रहे होते तब आप हमारे उपर आरोप लगा सकते थे कि आप राजनीती बोल रहे हो हम केदारनात मंदिर के बारे में बोल रहे हैं वहां के बिराजमान देवता के बारे में बोल रहे हैं, उनके साथ हुई ठगी के बारे में बोल रहे हैं, दूस प्रचार के बारे में बोल रहे हैं, कोटाले के बारे में बोल रहे हैं, और उसके बाद आप कहते हो कि हम राजनिती कर रहे हैं, क्या राजनिती है इसमें रहे हें सोना जो भगवान को एर्पीद हुआ था हम तो कह रहे हैं कि धार्नाथ हम तो कह रहे हैं GhoTala और यह तो जग जाहिर है इसमें राजनीती कहां है लेकिन फिर भी हमसे पूछा जाता है कि आप राजनीती कर रहे हैं फिर वो व्यक्ति कहता है कि ये जो अभी आप को बात करने चाहते हैं लोग खड़े थे हएं और जब हम निकले तो उन्होंने कहाा नहीं बात करने पड़ेगी मैंने अनुरोध किया जबाव नहीं डाला लेकिन अनुरोध किया तो हमने का ठीक है बोलो आप क्या पूछना चाहते हो बोल दो उन्होंने के दारनात के बारे में पूछा हमने अपनी बात कही जो हमारे मन की पीड़ा थी इसमें राजनिती कहा हो गई और प्रेस कांफरेंस ह रहे हैं कौन से संसन ही हम पहला रहे हैं जिस समय यह कहा जा रहा था कि बंबई से ट्रक में सुरक्षा में सोना आ रहा है उस समय बदरीनात के दारनात मंदिर समीति का अध्यक्ष होने के नाते आपने खंडन क्यों नहीं किया कि नहीं नहीं ऐसी बात नहीं जिस समय अठार के लिए रोपोर्टिंग की जा रही थी कि यह आए हैं यह हो रहा है एक दिन थोड़े हुआ यह लगातार हफतों तक रोपोर्टिंग हो रही थी उस समय क्यों खंडन नहीं किया गया उनके द्वारा और जब उसका वीडियो जारी किया गया करभगरे के अंदर का सोने का नहीं देना नहीं है ऐसी समीति इस समीति को तुरंत बलखास्त किया जाना चाहिए जो यह कहे कि हमको हमारा इससे कोई लेना देना नहीं है कोई आया लगा के चला गया तो कोई आता है मंदिर के अंदर गुसता है वहां पर लगी चांदी निकालता है दूसरी पत्तर अधिक्षिय कोई को हैं अगर ऐसा है तो इसी समीटी का कोई ताथ पर यह रहता यही नहीं समीटीचे लोगों के लोगों के मैं जब में कोई दो Jake को तक सबांएन दो ना तो जांच कराई जा रही है ना तो अध्यक्ष के दोरा कोई जबाब दिया जा रहा है और जब शंकराचारी के रूप में हमारी एक बड़ी जिम्मेदारी होती है एक एक शब्द कई गई बार तौल करके केवल तौल करके नहीं बोलते हैं कई बार तौल करके बोलना पड कि हमने कोई प्रेस कानफरेंस नहीं की यहां तक कि इस समय अगर हम आप से बात कर रहे हैं तो हमने आपको नहीं बुलाया है आपने अनुरोध किया है हमारे जो प्रेस मीडिया के प्रभारी हैं उनसे बार बार कि हमको मौका दिया जाए हमने मौका आपको दिया है क्योंकि हम जब आप बात करना चाहते हैं तो हम सागत करते हैं आपका तो ये जो दो आपने बाते हैं कि एक तो हम निराधार बात कहते हैं हमने आपको बिस्तार से बता दिया कि हम निराधार नहीं कहते हैं बलकि हमको निराधार करने वाले निराधार बात कर रहे हैं और दूसरे नेता क की बात को उठाने के लिए हम करने को भी तैयार है और जितनी बार करने पड़े उतने के लिए भी तैयार है राजनिती हमारा विशय नहीं है इसलिए हम राजनिती में ज्यादा नहीं बोलते हैं हाँ कभी किसी राजनिता के बारे में कहीं हम बोले होंगे तो उसमें आप तो कि आहें हम्रे मेरने दिखने लग जाए तब दंड़ार रहेंगे की सिघा तो तो उसी तरह से हम राजनीति से हमारा क्या लेना देना लेकिन जब राजनीती खुष मरेनी खुष गई राजनीती हमारे मठ में गुश गई राजनीती हमारे जीवन में गुश गई हमारे धार्मिक जीवन में तो हम बोले भी न, ऐसा नहीं हो सकता है राजनिता जब जब हमारे धर्मस्थानों में या हमारे धार्मिक जीवन में हमारे धार्मिक परंपराओं में इस तक शेफ करने की कोशिश करेंगे उसी के लिए हमको शंकराशारे बनाया गया है हम बोलेंगे और द्रड़ता से बोलेंगे और अभी तो बोल रहे हैं अगर जरूरत पड़ी तो हम से ना खड़ी करेंगे क्यों नहीं करेंगे हमारा अधिकार है परंपरा है हमारी धर्मरक्षा के लिए जो जरूरी हो सब करना हमारा अधिकार है तो हम करेंगे वो कह रहे हैं अनुरोध करते हैं कि अगर इनके पास कोई प्रमान है तो कोल्ट में जाएं तो हमने उनके अनुरोध को स्विकार किया है अब शिक्ता पड़ी तो हम कोल्ट में भी जाएंगे